हेलो दोस्तों, मैं धीरेन स्वागत करता हूं आपका एग्ज़ाम स्टडी विद संगीता में। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे मई मई का मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर। दोस्तों ये वीडियो करंट अफेयर 2022 से रिलेटेड है, जिसमें हम मई महीने के मोस्ट इंपॉर्टेंट सभी प्रश्नों को आज फुल डिटेल के साथ डिस्कस करने वाले हैं। लगभग आज हम 180 वन लाइनर प्रश्नों को यहाँ पर देखेंगे और साथ ही साथ में आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की इंपॉर्टेंट डिटेल भी कवर कराऊंगा। और ये एक सुपर फास्ट रिवीजन होगा जिसमें हम मई महीने के पहला, दूसरा, तीसरा और चौथे हफ्ते के यानी कि वीक के सारे क्वेश्चन यहाँ पर डिस्कस करने वाले हैं। ये वीडियो आपके लिए आने वाली प्रतियोगिता परीक्षाओं के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा, जहां पर करंट अफेयर एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बनकर आ सकता है। तो वीडियो को आप एंड तक पूरा देखिएगा, अच्छा लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। और यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, जिससे कि आपको मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन टाइम पर मिलता रहे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आईपीएल इतिहास में 700 चौके लगाने वाले पहले खिलाड़ी कौन बने हैं? राइट आंसर है दोस्तों इसका शिखर धवन। पंजाब किंग्स के सलामी बल्लेबाज Shikhar Dhawan Indian Premier League के इतिहास में 700 चौके लगाने वाले पहले खिलाड़ी बन गए हैं। अगला क्वेश्चन है, मंकी पॉक्स के मरीजों के लिए क्वारंटाइन अनिवार्य करने वाला पहला देश कौन बना है? सही आंसर है बेल्जियम। बेल्जियम के चार मामले सामने आने के बाद बेल्जियम मंकी पॉक्स के रोगियों के लिए 21 दिन का क्वारंटाइन अनिवार्य करने वाला पहला देश बन गया। याद रखिएगा, बेल्जियम की राजधानी है ब्रुसेल्स और मुद्रा है यूरो। किस राज्य की 10 वर्षीय लड़की जिसका नाम है रिदम रिदम ममानिया ने एवरेस्ट पर बेस कैंप पर चढ़ाई की है? तो देखिए ये महाराष्ट्र की है दोस्तों, ठीक है, महाराष्ट्र की। बरेली की 10 वर्षीय चैंपियन स्केटर रिदम ममानिया नेपाल में हिमालय पर्वतमाला में एवरेस्ट बेस कैंप को फतेह करने वाली सबसे कम उम्र की भारतीय पर्वतारोही बन गई हैं। अगला क्वेश्चन है, किस ब्रिटिश पर्वतारोही ने सोलहवीं बार माउंट एवरेस्ट फतेह किया है? तो इनका नाम है कैंटन कूल। एक ब्रिटिश पर्वतारोही हैं जिनका नाम है कैंटन कूल। इन्होंने सोलहवीं बार दुनिया के सबसे ऊंचे पर्वत को फतेह किया है और वहां सबसे अधिक माउंट एवरेस्ट पर चढ़ने वाले विदेशी पर्वतारोही बन गए हैं। किसे ब्रिटिश उप उच्चायोग की महारानी द्वारा मानद अधिकारी of the order of the British Empire प्राप्त हुआ है? तो ये मिला है रॉयल्स रॉय के भारत और दक्षिण एशिया के प्रेसिडेंट जिनका नाम है किशोर जयराम, ठीक है, किशोर जयराम। विश्व कछुआ दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व कछुआ दिवस 2022 का थीम है सेलिब्रेट। याद रखिएगा, विश्व कछुआ दिवस 23 मई को 23 मई को हर साल मनाया जाता है।
स्काई ब्रिज 721 दुनिया का सबसे लंबा सस्पेंशन ब्रिज कहाँ खुला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है चेक गणराज्य। दुनिया का सबसे बड़ा सस्पेंशन ब्रिज चेक गणराज्य में यात्रियों के लिए खोल दिया गया है। करीब दो साल से निर्माणाधीन इस पुल को आधिकारिक तौर पर खोल दिया गया। इसका नाम है स्काई ब्रिज 721। केवल कार आपको पुल तक ले जा सकती है जो दो पर्वत श्रृंखलाओं को पार करता है और एक घाटी से पंचानवे मीटर ऊपर है। इसकी लंबाई 721 यानी कि 721 मीटर है। पर्यटक 1125 मीटर की ऊंचाई से प्रवेश करेंगे और 10 मीटर की ऊंचाई पर प्रस्थान करेंगे। अगला क्वेश्चन है, कौन फ्रांस की नई प्रधानमंत्री बनी है? सही आंसर है एलिजाबेथ बोर्न। ठीक है, एलिजाबेथ बोर्न फ्रांस की नई प्रधानमंत्री बनी है। फ्रांस का नया प्रधानमंत्री नियुक्त किया गया है जो देश में यह पद संभालने वाली दूसरी महिला बनी है। याद रखिएगा, फ्रांस की राजधानी है दोस्तों पेरिस। कौन भारतीय गैस एक्सचेंज में कारोबार करने वाली पहली कंपनी बन गई है? राइट आंसर है ओएनजीसी। राज्य के स्वामित्व वाली तेल और प्राकृतिक गैस निगम भारतीय गैस एक्सचेंज पर घरेलू गैस बेचने वाला पहला गैस उत्पादक बन गया है। किस देश की नर्स अन्ना कावाले अन्ना कावाले दुबा दुनिया की सर्वश्रेष्ठ नर्स बनी है? तो ये है केन्या की। मार्साबिट काउंटी रेफरल अस्पताल में तैनात केन्याई नर्स अन्ना कवाले दुबा ने अपने समुदाय में महिला जननांग विकृति और विकृति जैसी पुरानी सांस्कृतिक प्रथाओं के खिलाफ शिक्षा का समर्थन करने और अभियान चलाने के लिए पहला Esther Guardian global nursing award को जीता है। किसने नवदूत नाम से बैटरी से चलने वाला डुअल मोड लोकोमोटिव विकसित किया है? तो देखिए, इसको विकसित किया है पश्चिम मध्य रेलवे ने। यह इंजन दोनों मोड यानी कि बैटरी और बिजली पर चलता है। वर्तमान में इसका प्रयोग ट्रायल आधार पर जबलपुर, मुडवाड़ा और अन्य स्टेशनों पर ट्रेनों के शंटिंग के दौरान किया जा रहा है। इस डुअल मोड लोकोमोटिव को रेलवे बोर्ड की ओर से बेस्ट इनोवेशन अवार्ड भी मिला है। किसने फोर्ब्स हाईएस्ट पेड एथलीट 2022 की सूची में शीर्ष स्थान हासिल किया है? सही आंसर है लियोनेल मेसी ने। 130 मिलियन अमेरिकी डॉलर की कथित आय के साथ इन्होंने ये मकाम हासिल किया है। किसे टेम्पलेटन पुरस्कार 2022 मिला है? सही आंसर है फ्रैंक बिलजेक। फ्रैंक बिलजेक नोबेल पुरस्कार से सम्मानित सैद्धांतिक भौतिक विज्ञानी और प्रकृति के मूलभूत नियमों की व्याख्या करने वाले प्रसिद्ध लेखक फ्रैंक बिलजेक को इस साल का प्रतिष्ठित टेम्पलेटन पुरस्कार मिला है।
किस कंपनी ने भारत की पहली दंत स्वास्थ्य बीमा योजना शुरू की है? सही आंसर है PNB MetLife India insurance. यह भारत की पहली बीमा योजना है जो निश्चित लाभ वाले आउट पेशेंट खर्चों को कवर करती है और समग्र दंत स्वास्थ्य से संबंधित लागतों के साथ वित्तीय सहायता प्रदान करती है। अगला क्वेश्चन है, किसे रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया गया? सही आंसर है भारतीय वास्तुकार बी बी दोषी को। भारतीय वास्तुकार बालकृष्ण विट्ठल दास दोषी को प्रतिष्ठित रॉयल गोल्ड मेडल 2022 से सम्मानित किया गया। Royal gold medal Royal Institute of British Architects London United Kingdom द्वारा वास्तुकला के लिए दुनिया के सर्वोच्च सम्मानों में से एक है। अगला क्वेश्चन है, कहाँ पाँच हजार साल पुरानी ज्वेलरी फैक्ट्री मिली है? तो ये मिली है हरियाणा के राखीगढ़ी में। हरियाणा के राखीगढ़ी में सिंधु घाटी स्थल से भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण पिछले 32 वर्षों से खुदाई का काम कर रहा था। अब हरियाणा के राखीगढ़ी में काम कर रहे भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण ने खुदाई के दौरान 5000 साल पुरानी आभूषण बनाने वाली फैक्ट्री की खोज की है। किसने पूर्वी तिमोर के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है? तो देखिए, पूर्वी तिमोर के राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली है जॉस रामोस होर्टा ने। ठीक है, क्या नाम है इनका? जॉस रामोस होर्टा। दुनिया के सबसे उम्रदराज शतरंज ग्रैंड मास्टर का निधन हुआ, उनका नाम क्या है? तो इनका नाम था यूरी एवरबक। रूसी शतरंज ग्रैंड मास्टर यूरी एवरबक को मास्को में 100 वर्ष की आयु में इनका निधन हो गया। वे एक दशक तक दुनिया के सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ियों में से एक थे। किसने 100 स्टेशनों पर पीएम बानी वाईफाई योजना शुरू की है? राइट आंसर है RailTel. Micro micro रत्न पीएसयू रेलटेल ने सोमवार को prime minister wifi access network interface योजना की शुरुआत की, जो 22 राज्यों के 100 रेलवे स्टेशनों पर अपनी सार्वजनिक वाईफाई सेवाएं प्रदान करता है। किसने अपने कलाम 100 रॉकेट का सफलतापूर्वक परीक्षण किया, जो विक्रम वन रॉकेट के तीसरे चरण अथवा इंजन को शक्ति प्रदान करेगा? तो इसका सफलतापूर्वक परीक्षण किया है Skyroot Aerospace private limited ने। किसे एयर इंडिया के एमडी और सीईओ के रूप में नामित किया गया है? सही आंसर है कैंपबेल विल्सन को। एयर इंडिया के संस्थापक दोस्तों याद रखिएगा आर डी टाटा हैं और इसकी स्थापना हुई 1932 में, मुख्यालय नई दिल्ली में है। किसने भारत का पहला स्वदेशी हाइपरलूप विकसित करने के लिए साझेदारी की है? तो भारतीय रेलवे और आईआईटी मद्रास ने मिलकर भारत का पहला स्वदेशी हाइपरलूप विकसित करने के लिए साझेदारी की है। अगला क्वेश्चन है, किसने ऑस्ट्रेलिया देश के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है? तो देखिए एंथनी अल्बनीस ने, एंथनी अल्बनीस ने ऑस्ट्रेलिया के नए प्रधानमंत्री के रूप में शपथ ली है। याद रखिएगा ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा, मुद्रा है ऑस्ट्रेलियाई डॉलर।
अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 2022 की थीम क्या है? सभी जीवन के लिए एक साझा भविष्य का निर्माण अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस 2022 का थीम है। जैव विविधता के मुद्दों के बारे में जागरूकता और समझ बढ़ाने के लिए हर साल 22 मई को अंतर्राष्ट्रीय जैव विविधता दिवस मनाया जाता है। किसने बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप का खिताब जीता है? राइट आंसर है उड़ीसा। उड़ीसा महिला टीम ने बारहवीं हॉकी इंडिया सीनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप के फाइनल में कर्नाटक को दो जीरो से हराकर सीनियर नेशनल में अपना पहला स्वर्ण पदक जीता है। अगला क्वेश्चन है, किसने 2021-22 प्रीमियर लीग फुटबॉल चैंपियनशिप जीती है? तो देखिए 2021-22 का प्रीमियर लीग फुटबॉल चैंपियनशिप को जीता है मैनचेस्टर सिटी ने। कौन दिल्ली के नए उपराज्यपाल बने हैं? तो विनय कुमार सक्सेना को दिल्ली का नया दिल्ली का नया उपराज्यपाल बनाया गया है। किसने स्पेनिश ग्रैंड प्रिक्स रेस को जीता है? फॉर्मूला वन रेस की हम बात कर रहे हैं, तो इस वर्ष का Spanish Grand Prix race Max Verstappen ने जीता है। किसने? मैक्स वेस्टप्पन ने। कौन फिर से इन्फोसिस के एमडी और सीईओ बने हैं? तो इन्फोसिस कंपनी के एमडी और सीईओ बने हैं सलिल पारेख। याद रखिएगा, दोबारा से बने हैं ये। इन्फोसिस की स्थापना हुई 2 जुलाई 1981 को पुणे में और इसका मुख्यालय बेंगलोर में स्थित है। कहां पर? बेंगलोर में। अगला क्वेश्चन है, कौन फिर से पेटीएम के एमडी और सीईओ बने हैं? तो पेटीएम के एमडी और सीईओ दोबारा से चुने गए हैं विजय शेखर शर्मा। याद रखिएगा दोस्तों, पेटीएम की स्थापना इंपॉर्टेंट है। अगस्त 2010 में इसकी स्थापना हुई। मुख्यालय नोएडा उत्तर प्रदेश में है। किसने यूईएफए यूरोपा फुटबॉल लीग का खिताब जीता है? सही आंसर है जर्मनी के आइट्राच्ट फ्रैंकफर्ट ने। ये एक फुटबॉल क्लब है, ठीक है, जर्मन क्लब है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। और इसने स्पेन के सेविले में पेनल्टी रेंजर्स को पाँच चार से हराकर बयालीस सालों में अपनी पहली यूरोपियन ट्रॉफी जीती है। किसे अगले मुख्य चुनाव आयुक्त के रूप में नियुक्त किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। चीफ इलेक्शन कमिश्नर कमिश्नर के रूप में नियुक्त किए गए हैं राजीव कुमार। कौन? राजीव कुमार। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने अमेजन संभव एंटरप्रेन्योरशिप चैलेंज 2022 को जीता है? राइट आंसर है जीनियस एनर्जी। सुभाष ओला राजस्थान के एक अन्वेषक जिन्होंने भाप को पुनर्चक्रित करके बॉयलरों में ऊर्जा बचाने की तकनीक विकसित की, ने अमेजन संभव एंटरप्रेन्योरशिप चैलेंज 2022 के लिए पहला पुरस्कार उन्होंने जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 का खिताब जीता है? राइट आंसर है हरियाणा। याद रखिएगा दोस्तों। झारखंड की हॉकी टीम को दो जीरो से हराकर इम्फाल में हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय राष्ट्रीय चैंपियनशिप 2022 को जीता है हरियाणा ने। अगला क्वेश्चन देखते हैं, किसने माउंट एवरेस्ट पर दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है? राइट आंसर है Nat Geo. National Geo Geographic Society ने विभिन्न मौसम संबंधी घटनाओं को स्वचालित रूप से मापने के लिए माउंट एवरेस्ट पर 8830 मीटर की ऊंचाई पर दुनिया का सबसे ऊंचा मौसम स्टेशन स्थापित किया है।
किस राज्य ने चारा बिजाई योजना की शुरुआत की है? तो देखिए, चारा बिजाई योजना को शुरू किया है हरियाणा ने। यह योजना गौशालाओं को चारा देने और आपूर्ति करने वाले किसानों को दस हजार रुपये प्रति एकड़ की वित्तीय सहायता प्रदान शुरू करेगा। विश्व मेट्रोलॉजी दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व मेट्रोलॉजी दिवस 2022 का थीम है डिजिटल युग में मेट्रोलॉजी। विश्व मेट्रोलॉजी दिवस प्रतिवर्ष 20 मई को दुनिया भर में मेट्रोलॉजी, माप के विज्ञान और इसके अनुप्रयोग के बारे में जागरूकता पैदा करने के लिए मनाया जाता है। किस भारतीय पिस्टल जोड़ी ने जर्मनी के सोहल में international shooting sport federation junior विश्व कप में मिश्रित टीम पिस्टल स्वर्ण पदक जीता है? तो इनके नाम याद रखिएगा, ईशा सिंह और सौरभ चौधरी। ठीक है, इंटरनेशनल शूटिंग स्पोर्ट फेडरेशन, ठीक है, इसका फुल फॉर्म है ये, किसका? आईएसएसएफ का। किसे भारतीय उद्योग परिसंघ का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? राइट आंसर है संजीव बजाज को। वे टाटा स्टील के सीईओ टीवी नरेंद्रन की जगह लेंगे। ठीक है, भारतीय उद्योग परिसंघ की स्थापना कब हुई? अठारह सौ पंचानवे में। मुख्यालय नई दिल्ली में है इसका। किस देश ने अंतरिक्ष टेलीस्कोप के साथ दुनिया के पहले रहने योग्य ग्रह की खोज की योजना बनाई है? तो ये योजना बनाई है चीन देश ने। किसने? चीन ने। राष्ट्रीय लुप्तप्राय प्रजाति दिवस 2022 का थीम क्या है? तो पारिस्थितिकी तंत्र की बहाली के लिए प्रमुख प्रजातियों को पुनर्प्राप्त करना, ये राष्ट्रीय लुप्त प्राय लुप्त प्राय प्रजाति दिवस 2022 का थीम है। ठीक है, हर साल मई के तीसरे शुक्र यानी कि फ्राइडे को इसको मनाया जाता है और इस वर्ष इसको 20 मई को मनाया गया। किस राज्य सरकार ने ई अधिगम योजना की शुरुआत की है? आंसर है हरियाणा। हरियाणा सरकार ने ई अधिगम योजना शुरू की है, जिसके तहत लगभग तीन लाख छात्रों को उनकी ऑनलाइन शिक्षा में सहायता के लिए टैबलेट कंप्यूटर प्रदान किए जाएंगे। किसने पहली बार थॉमस कप को जीता है? आंसर है भारत। भारत की पुरुष बैडमिंटन टीम ने फाइनल में पावर हाउस इंडोनेशिया पर तीन जीरो से शानदार जीत के साथ पहली बार थॉमस कप जीता। भारत ने थाईलैंड के बैंकॉक में थॉमस कप के फाइनल में चौदह बार विजेता इंडोनेशिया को हराया और गत चैंपियन को तीन जीरो से हराकर अपने नाम ये खिताब किया है। ऑस्ट्रेलिया के किस पूर्व क्रिकेटर का कार दुर्घटना में निधन हो गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ऑस्ट्रेलिया के पूर्व क्रिकेटर थे एंड्रयू साइमंड्स, इनका एक कार दुर्घटना में इनकी मौत हो गई है। ठीक है, किसके द्वारा सॉरी किसके द्वारा केंद्रीकृत मार्ग के अधिकार के लिए गतिशक्ति संचार पोर्टल लॉन्च किया गया है? आंसर है दूरसंचार विभाग। दूरसंचार विभाग ने गतिशक्ति संचार पोर्टल लॉन्च किया, जो देश भर में रास्ते के अधिकार के लिए आवेदन और अनुमोदन प्रक्रिया को सुव्यवस्थित करेगा।
किसने इटालियन ओपन 2022 का खिताब जीता है? राइट आंसर है नोवाक जोकोविच। दुनिया के एक नंबर सर्बिया के, दुनिया के नंबर एक सर्बिया के नोवाक जोकोविच ने स्टाफ स्टेफानोस सित्सिपास को हराकर रोम में इटालियन ओपन का 79वां संस्करण जीता है। कौन सोमालिया के नए राष्ट्रपति बने हैं? क्वेश्चन है कौन सोमालिया देश के नए राष्ट्रपति बने? तो उनका नाम है हसन शेख महमूद। हसन शेख महमूद सोमालिया के नए राष्ट्रपति बने हैं। सोमालिया की राजधानी याद रखिएगा दोस्तों मोगादिशु है और यहाँ की मुद्रा है सोमाली शिलिंग। किसे भारत के बावनवे, क्वेश्चन है किसे भारत के 52 यानी कि बावनवे बाघ अभ्यारण्य में बाघ अभ्यारण्य के रूप में अधिसूचित किया गया है? आंसर है रामगढ़ विषधारी अभ्यारण्य। राजस्थान में रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व को राजस्थान के चौथे और भारत के 52वें यानी कि बावनवे टाइगर रिजर्व के रूप में अधिसूचित किया गया है। आयसर मोटर्स ने किसे रॉयल एनफील्ड का मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया है? तो इनका नाम है बी गोविंद राजन। ठीक है, रॉयल एनफील्ड एक भारतीय बहुराष्ट्रीय मोटरसाइकिल निर्माण कंपनी है जिसका मुख्यालय भारत के चेन्नई तमिलनाडु में है। किसे Order of the British Empire award मिला है? आंसर है अजय पीरामल को। पीरामल समूह के अध्यक्ष अजय पीरामल को महामहिम द क्वीन द्वारा मानद Commander of the Order of the British Empire से सम्मानित किया गया। उन्हें यूके इंडिया सीईओ फोरम के भारत सह अध्यक्ष के रूप में भारत यूके व्यापार संबंधों के लिए सेवाओं के लिए ये पुरस्कार मिला है। कौन फिर से भारतीय एयरटेल के एमडी और सीईओ बने हैं? सही आंसर है गोपाल विट्ठल। भारतीय एयरटेल के संस्थापक थे सुनील भारती मित्तल और इसकी स्थापना हुई 7 जुलाई उन्नीस सौ पंचानवे को। उपन्यास ए प्लेस कॉल्ड होम को किसने लिखा है? तो देखिए ये नया उपन्यास है ए प्लेस कॉल्ड होम, इसे लिखा है प्रीति सेनॉय ने। किसने? प्रीति सेनॉय ने। विश्व मधुमक्खी दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व मधुमक्खी दिवस 2022 का थीम है bee engaged celebrating the diversity of bees and bee keeping system. विश्व मधुमक्खी दिवस हर साल 20 मई को मनाया जाता है। कब? 20 मई को। कौन बीएसई के नए चेयरमैन बने हैं? आंसर है आरबीआई के पूर्व deputy governor S S Mundra. प्रमुख स्टॉक एक्सचेंज बीएसई लिमिटेड ने घोषणा की कि उसने कंपनी के निदेशक मंडल के अध्यक्ष के रूप में एस एस मुंद्रा जनहित निदेशक के रूप में नियुक्ति को मंजूरी दी है। ठीक है, ये आरबीआई के पूर्व डिप्टी गवर्नर हैं, ध्यान रखिएगा। किसने 2022 Wangari Maathai forest championship award को जीता है? आंसर है सेसिल नदजेवेट ने। कैमरून एक्टिविस्ट सेसिल नदजेवेट ने वनों के संरक्षण और उन पर निर्भर लोगों के जीवन को बेहतर बनाने के उनके उत्कृष्ट योगदान के लिए ये पुरस्कार जीता है। कौन US National Academy of Science के लिए चुने गए हैं? तो डॉक्टर कमला बाबा, डॉक्टर कमला बाबा को US National Academy of Science के लिए चुना गया है। बेंगलोर स्थित Ashoka Trust for Research in Ecology and Environment environment के प्रमुख हैं डॉक्टर कमला बाबा, सॉरी कमल बाबा।
क्वेश्चन नंबर 57, किसे ग्राम उन्नति बोर्ड के नए गैर कार्यकारी अध्यक्ष के रूप में नामित किया गया? सही आंसर है पूर्व मुख्य चुनाव आयुक्त सुनील अरोड़ा को। किसे लार्सन एंड टूब्रो के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया है? राइट आंसर है S N Subrahmanyam. S N Subrahmanyam को लार्सन एंड टूब्रो के एमडी एंड सीईओ के रूप में नामित किया गया है। अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 2022 का थीम क्या है? तो अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस 2022 का थीम रहा संग्रहालयों की शक्ति। ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय संग्रहालय दिवस को हर साल 18 मई को मनाया जाता है। कब? 18 मई को। किसने उबेर कप 2022 को जीता है? तो उबेर कप 2022 जीता है दक्षिण कोरिया ने। बैंकॉक थाईलैंड के इम्पैक्ट एरिना में कोरिया ने एक रोमांचक फाइनल में गत चैंपियन चीन को हराकर दूसरी बार उबर उबेर कप को जीता है। किसने राष्ट्रीय डेटा और एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म को लॉन्च किया? सही आंसर है नीति आयोग ने। राष्ट्रीय डेटा और एनालिटिक्स प्लेटफॉर्म को नीति आयोग द्वारा मुफ्त सार्वजनिक उपयोग उपयोग के लिए लॉन्च किया गया है। विश्व दूरसंचार और सूचना समाज दिवस 2022 का थीम क्या है? तो इसका थीम रहा वृद्ध व्यक्तियों और स्वास्थ्य स्वस्थ उम्र बढ़ाने के लिए डिजिटल तकनीक। विश्व दूरसंचार दिवस की स्थापना 1969 में 17 मई 1865 को अंतर्राष्ट्रीय दूरसंचार संघ की स्थापना के उपलक्ष्य में की गई थी। किसने राष्ट्रीय साइबर फॉरेंसिक प्रयोगशाला का उद्घाटन किया है? आंसर है गृह मंत्री अमित शाह ने। किसने? गृह मंत्री अमित शाह ने। किसे विद्युत मंत्रालय के आर ई सी लिमिटेड का अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक नियुक्त किया गया? सही आंसर है विवेक कुमार देवांगन। विवेक कुमार कौन है? तो ये मणिपुर कैडर के 1993 बैच के आईएएस अधिकारी हैं। किस राज्य ने पुरानी पेंशन योजना को बहाल किया है? सही आंसर है छत्तीसगढ़ ने। किसने? छत्तीसगढ़ ने। किस देश के राष्ट्रपति शेख खलीफ बिन जायद अल नहाय नहायान का निधन हो गया? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। राइट आंसर है यूएई। संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्र उपराष्ट्रपति और अबू धाबी के शासक शेख खलीफा बिन जायद अल नहायान का निधन हो गया। उन्होंने 3 नवंबर 2004 से संयुक्त अरब अमीरात के राष्ट्रपति और अबू धाबी के शासक के रूप में कार्य किया था। हिंदी भाषा को बढ़ावा देने के लिए भारत ने यूएन को कितने अमेरिकी डॉलर का योगदान दिया है? आंसर है 8 लाख अमेरिकी डॉलर का। किसने इटालियन कप 2022 को जीता है? तो इटालियन कप 2022 को जीता है इंटर मिलान ने। इंटर मिलान ने अतिरिक्त समय में तक खिंचे फाइनल में यूवेंटस को 4-2 से हराकर इटालियन कप फुटबॉल प्रतियोगिता को जीता है। किसने अपना ऑनलाइन प्लेटफॉर्म ट्रेड एनएक्सटी को लॉन्च किया है? तो देखिए ट्रेड एनएक्सटी को लॉन्च किया है यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने। किसने? यूनियन बैंक ऑफ इंडिया ने। यह है कॉरपोरेट और एमएसएमई को अपने स्थान से सभी सीमा पर निर्यात आयात लेन देन करने में सक्षम बनाता है।
कौन आरईसी लिमिटेड के सीएमडी नियुक्त किए गए हैं? सही आंसर है रविंदर सिंह ढिल्लो। विद्युत मंत्रालय के प्रशासनिक नियंत्रण के तहत कार्य करने वाली नवरत्न कंपनी आरईसी लिमिटेड, पूर्व में जिसे ग्रामीण विद्युतीकरण निगम लिमिटेड के नाम से जाना जाता था, ने घोषणा की है कि 10 मई 2022 से कंपनी के अध्यक्ष और प्रबंध निदेशक के रूप में रविंदर सिंह ढिल्लो को नियुक्त किया गया है। तीरंदाजी एशिया कप 2022 स्टेज टू में भारत ने कुल कितने पदक जीते हैं? सही आंसर है चौदह। भारतीय तीरंदाजों ने इराक के सुलेमानिहाय में आयोजित एशिया कप 2022 स्टेज टू में चौदह पदक जीते हैं, जिसमें आठ स्वर्ण पदक हैं, आठ स्वर्ण पदक, चार रजत और दो कांस्य पदक शामिल हैं। युवा तीरंदाजों ने मंगलवार को चार पदक भी हासिल किए। किसने फिलीपींस में 2022 का राष्ट्रपति चुनाव जीता है? तो फिलीपींस देश में राष्ट्रपति का चुनाव जीता है मार्कोस जूनियर ने, ठीक है, मार्कोस जूनियर। फिलीपींस की राजधानी है मनीला और इसकी मुद्रा है इस देश की फिलीपीन पेसो। कौन सी अभिनेत्री लग्जरी ब्रांड लुइस वुइटन की पहली भारतीय ब्रांड एम्बेसडर बनी है? राइट आंसर है दीपिका पादुकोण। किसे जेएसडब्ल्यू वन प्लेटफॉर्म्स का सीईओ नियुक्त किया गया? राइट आंसर है गौरव सचदेवा। जेएसडब्ल्यू समूह के संस्थापक हैं सज्जन जिंदल। स्थापना हुई इसकी उन्नीस सौ बयासी में और मुख्यालय मुंबई में है, ध्यान रखिएगा। एप्पल को पछाड़कर दुनिया की सबसे मूल्यवान कंपनी कौन बन गई है? राइट आंसर है सऊदी पेट्रो कंपनी अरा अरामको, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, किसे इंटरग्लोब एविएशन लिमिटेड के निदेशक मंडल ने मुख्य कार्यकारी अधिकारी नियुक्त किया? सही आंसर है पीटर एल्वर्स। किसने महिला विश्व मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चर्चा में रहा इनका नाम। निकहत जरीन ने महिला विश्व कप मुक्केबाजी चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीता है। भारत के राष्ट्रीय प्रशासक प्रसार भारती ने प्रसारण में सहयोग के लिए किसके साथ एक समझौते ज्ञापन पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर है मेडागास्कर के आधिकारिक O R T O R T M के साथ। किस राज्य में सिरुई लिली महोत्सव 2022 का चौथा संस्करण शुरू हुआ? तो ये शुरू हुआ है मणिपुर में। कहाँ पर? मणिपुर में। कौन फिर से विश्व स्वास्थ्य संगठन के महानिदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं? इंपॉर्टेंट नियुक्ति है ये। तो डब्ल्यू एच ओ के महानिदेशक के रूप में नियुक्त हुए हैं दोबारा से टेड्रोस एडनोम घेब्रेयसस, ठीक है। विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसकी स्थापना हुई सात अप्रैल 1948 को। दुनिया का सबसे बड़ा ग्लास बॉटम ब्रिज किस देश में खोला गया है? देखिए ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और उसकी डिटेल भी। तो दुनिया का सबसे बड़ा ग्लास बॉटम ब्रिज ये वियतनाम देश में खोला गया है। कुछ इंपॉर्टेंट डिटेल देख लेते हैं। दुनिया का सबसे बड़ा ग्लास बॉटम ब्रिज वियतनाम में खोला गया है। इसे वियतनाम का बाक लांग पैदल यात्री पुल भी कहा जाता है, ठीक है।
इसकी लंबाई कितनी है? तो 632 मीटर या फीट में कहें तो 2073 फीट है और ये एक विशाल जंगल के ऊपर 150 मीटर यानी कि चार सौ बानवे फीट पर स्थित है। रिपोर्ट के अनुसार एशिया देश ने एक हरे भरे जंगल के ऊपर एक कांच के तल वाला पुल खोला है। और ये किस ब्रिज के रिकॉर्ड को तोड़ता है? तो गवांग डोंग, जो कि चीन में है स्थित, अब तक के सबसे लंबे 526 मीटर ग्लास बॉटम ब्रिज के रिकॉर्ड को इसने तोड़ दिया है। किसने 5000 यानी कि 5000 मीटर रेस में 30 साल पुराना रिकॉर्ड तोड़ा है? तो देखिए भारतीय एथलीट हैं ये, इनका नाम है अविनाश सेबल। अमेरिका के सैन जुआन कैपिस्ट्रोन में साउंड रनिंग ट्रैक में 13 घंटे 25 मिनट पैंसठ सेकंड के समय के साथ नया रिकॉर्ड बनाया है। महाराष्ट्र के हैं ये 27 वर्षीय खिलाड़ी, इन्होंने उन्नीस सौ बानवे में बहादुर प्रसाद द्वारा बनाए गए रिकॉर्ड को तोड़ा है। ये है पुराना रिकॉर्ड, ठीक है, 29 मिनट थे इसके अंदर। नेक्स्ट है, देश का पहला बायोगैस से चलने वाला चार्जिंग स्टेशन कहाँ खोला गया है? सही आंसर है चीन, सॉरी सही आंसर है दोस्तों मुंबई, माफ़ी चाहूँगा मुंबई में। बायोगैस से चलने वाला भारत के पहले ईवी चार्जिंग स्टेशन का उद्घाटन मुंबई महाराष्ट्र में किया गया है। इस स्टेशन से अपने आसपास के क्षेत्र से एकत्र किए गए खाद्य अपशिष्ट से 220 यूनिट बिजली उत्पन्न करने की उम्मीद की जाएगी। आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला कौन बन गई है? तो उनका नाम है हर्षदा शरद गरुण, ठीक है। ग्रीस के हेराक्लिओन में आईडब्ल्यूएफ जूनियर विश्व कप चैंपियनशिप में स्वर्ण पदक जीतने वाली पहली भारतीय बनी है ये। इन्होंने कुल एक सौ तिरपन किलोग्राम भार उठाकर 45 किलोग्राम वर्ग में इस स्वर्ण पदक को जीता है। अगला क्वेश्चन है, किसने दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म पुनर्द्वार परियोजना शुरू की है? सही आंसर है अपने देश भारत ने। सूचना और प्रसारण मंत्री अनुराग ठाकुर ने राष्ट्रीय फिल्म विरासत मिशन के तहत दुनिया की सबसे बड़ी फिल्म पुनर्द्वार परियोजना के लिए लगभग तीन सौ तिरसठ करोड़ रुपए आवंटित किए हैं। इस मिशन को 2016 में पाँच सौ संतानवे करोड़ के परिव्यय के साथ शुरू किया गया था। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, फॉर्मूला वन से लिया गया है, किसने मियामी ग्रांड प्रिक्स रेस 2022 को जीता है? सही आंसर है मैक्स वेस्टप्पन। एफ वन विश्व चैंपियन मैक्स वेस्टप्पन ने फेरारी प्रतिद्वंदी चार्ल्स लेक्लर को हराकर रेड बुल के लिए उद्घाटन मियामी ग्रैंड प्रिक्स को जीता है और दूसरे स्थान पर रहे चार्ल्स लेक्लर। नाटो साइबर रक्षा समूह में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश कौन बन गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। नाटो साइबर रक्षा समूह में शामिल होने वाला पहला एशियाई देश बन गया है दक्षिण कोरिया। कौन? दक्षिण कोरिया।
नर्स दिवस 2022 का थीम क्या है? तो देखिए नर्स दिवस 2022 का थीम है nurse a voice to lead, invest in nursing and other rights to secure global health. नर्सों की सेवाओं को सम्मान करने के लिए 12 मई को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय नर्स दिवस के रूप में मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, विश्व रेड क्रॉस दिवस 2022 की थीम क्या है? तो विश्व रेड क्रॉस दिवस 2022 की थीम है थीम है बी ह्यूमन काइंड। प्रत्येक वर्ष 8 मई को विश्व स्तर पर विश्व रेड क्रॉस दिवस को मनाया जाता है। कौन भारत की पहली अनूठी तरह की फ्लो केमिस्ट्री टेक्नोलॉजी हब की मेजबानी करेगा? सही आंसर है हैदराबाद। यह हब फार्मास्यूटिकल क्षेत्र में एक आदर्श बदलाव की शुरुआत करेगा, जिसमें आर एंड डी से मौजूदा तरीकों को विनिर्माण और अधिक पर्यावरण के अनुकूल और टिकाऊ प्रक्रियाओं में स्थानांतरित करने के माध्यम से शामिल किया जाएगा। किसे ब्रिटिश साम्राज्य का सर्व सबसे उत्कृष्ट सम्मान, जिसका नाम है सिविल डिवीजन पुरस्कार 2022, और इसको कहा जाता है honorary member of the order of the British Empire प्राप्त हुआ है। तो ये प्राप्त हुआ है गुरु स्वामी कृष्णमूर्ति को। विश्व स्तरीय ब्रिटिश चिकित्सा प्रौद्योगिकी फर्म पेन लोन के सीईओ हैं गुरु स्वामी कृष्णमूर्ति। किसे विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो सिंथिया रोसेनजवेग को, ठीक है, सिंथिया सिंथिया रोसेनजवेग को विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। नासा की जलवायु अनुसंधान वैज्ञानिक हैं ये, ठीक है, और इनको विश्व खाद्य पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया। उन्होंने अपने कैरियर में अधिकांश समय यह समझने में बिताया है कि वैश्विक खाद्य उत्पादन को किस प्रकार बदलती जलवायु के अनुकूल होना चाहिए। किसने दक्षिण कोरिया के तेरहवें राष्ट्रपति के रूप में शपथ ली? तो इनका नाम है यूं सुक योल, ठीक है, इनका नाम याद रखिएगा। और दक्षिण कोरिया की राजधानी है सियोल और यहाँ की मुद्रा है दक्षिण कोरियाई वॉन। किसे टीवीएस मोटर कंपनी का प्रबंध निदेशक बनाया गया है? तो सुदर्शन वेणु को टीवीएस मोटर कंपनी का प्रबंध निदेशक बनाया गया है। टीवीएस मोटर कंपनी दो पहिया और तीन पहिया वाहनों की जानी मानी वैश्विक निर्माता कंपनी है। चीन में होने वाले एशियन गेम्स 2022 कब तक के लिए स्थगित कर दिए गए हैं? सही आंसर है 2023 के लिए। एशिया ओलंपिक परिषद ने घोषणा की है कि सितंबर में चीन में हांगझो में होने वाले एशियन गेम्स 2022 को देश में बढ़ते कोविड 19 मामलों के कारण रद्द किया गया है, सॉरी स्थगित किया गया है। किसे संयुक्त राज्य अमेरिका की रक्षा फर्स्ट लाइन केंद्रीय खुफिया एजेंसी का पहला मुख्य प्रौद्योगिकी अधिकारी नियुक्त किया गया? तो देखिए भारतीय मूल के हैं, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन यहाँ पर रखा है। इनका नाम है नंद मूलचंदानी को, ठीक है।
किसने मैड्रिड ओपन टाइटल 2022 का पुरुष एकल खिताब को जीता है? इनका नाम है कार्लोस अल्काराज। ठीक है, कार्लोस अल्काराज स्पेन से ये बिलोंग करते हैं। इन्होंने गत चैंपियन अलेक्जेंडर जेवरेव को हराकर पुरुष एकल मैड्रिड ओपन खिताब 2022 जीता है। एलेक्स अलेक्जेंडर जेवरेव किस देश के हैं? ये जर्मनी के हैं। किसे इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय का सचिव बनाया गया है? सही आंसर है अल्केश कुमार शर्मा को। इसके पहले वे कैबिनेट सचिवालय में अतिरिक्त सचिव एवं सचिव के रूप में कार्य कर चुके हैं। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हंड्रेड बिलियन अमेरिकी डॉलर वार्षिक राजस्व हासिल करने वाली पहली भारतीय कंपनी कौन बन गई है? तो इस कंपनी का नाम है रिलायंस। ठीक है, रिलायंस इंडस्ट्री लिमिटेड, याद रखिएगा। इसके संस्थापक हैं धीरूभाई अंबानी और स्थापना की गई आठ मई उन्नीस सौ तिहत्तर को महाराष्ट्र में और इसका मुख्यालय मुंबई में है। किसने चौथे खेलो इंडिया यूथ गेम्स के आधिकारिक लोगो, आधिकारिक जर्सी और थीम गीत के साथ शुभांकर यानी कि मैस्कॉट धाकड़ को लॉन्च किया है? सही आंसर है केंद्रीय खेल मंत्री अनुराग ठाकुर ने। उन्होंने खेलो इंडिया यूथ गेम्स की मेजबानी के लिए हरियाणा के प्रयास की सराहना की है। देखिए, खेलो इंडिया यूथ गेम्स याद रखिएगा, सबसे पहले ये 2018 में दिल्ली में आयोजित किया गया, इसके बाद पुणे महाराष्ट्र में, फिर 2020 में गुवाहाटी। 2021 में इसको होना था लेकिन कोविड नाइन्टीन के कारण ये देरी हुई है, अब ये 2022 में संपन्न होगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, मोस्ट इंपॉर्टेंट नाम है ये। मई 2020 में पद्म विभूषण पंडित शिव कुमार शर्मा का निधन हुआ, वे कौन थे? तो देखिए, भारतीय संगीत संगीतकार एवं संतूर वादक थे। भारतीय संगीतकार और संतूर वादक पंडित शिव कुमार शर्मा का चौरासी वर्ष की आयु में निधन हो गया। वे पिछले छः महीनों से गुर्दे से संबंधित समस्याओं से पीड़ित थे और डायलिसिस पर थे। राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 2022 की थीम क्या है? तो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस 2022 की थीम है टिकाऊ भविष्य के लिए विज्ञान और प्रौद्योगिकी में एकीकृत दृष्टिकोण। इंग्लिश में कहें तो integrated approach in science and technology for sustainable future. प्रत्येक वर्ष 11 मई को पूरे देश में राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस के रूप में मनाया जाता है। याद रखिएगा, 11 मई उन्नीस सौ अंठानवे को देश ने पोखरण में परमाणु हथियारों का सफलतापूर्वक परीक्षण किया था। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 को लॉन्च किया है? तो ये किया है मध्य प्रदेश ने। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान ने लाडली लक्ष्मी योजना 2.0 के दूसरे चरण का शुभारंभ किया है। यह योजना बालिकाओं को उच्च शिक्षा प्राप्त करने और उन्हें आत्मनिर्भर बनाने के लिए प्रोत्साह प्रोत्साहित करने के लिए एक अभिनव पहल है। कौन सात मई को अपना बासठवां स्थापना दिवस मना रहा है? सही आंसर है सीमा सड़क संगठन। पुस्तक the struggle for police reforms in India rural police to people's police के लेखक कौन है? तो इस पुस्तक को लिखा है प्रकाश सिंह ने। प्रकाश सिंह कौन है? तो ये पूर्व आईएएस अधिकारी हैं।
किस देश को association of Asian election authorities का नया अध्यक्ष चुना गया है? सही आंसर है अपने देश भारत को। फिलीपींस के मनीला में कार्यकारी बोर्ड और महासभा की बैठक में 2022-24 के लिए भारत को सर्वसम्मति से association of Asian election authorities का नया उपाध्यक्ष सॉरी अध्यक्ष चुना गया है। उत्तर प्रदेश सरकार उत्तर प्रदेश सरकार ने राज्य के गांव में कितने हजार से अधिक स्थानों पर मुफ्त वाईफाई की सुविधा प्रदान करेगा? सही आंसर है अंठावन हजार से अधिक गांव में। ठीक है, ये घोषणा की है उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने। किसे विशेष बांग्ला अकादमी पुरस्कार मिला है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी इसका सही आंसर है। इस वर्ष के साहित्य अकादमी पुरस्कार शुरू किया गया है ये। यह पुरस्कार बनर्जी को उनकी पुस्तक कविता बिटान के लिए प्रदान किया गया है। अगला क्वेश्चन है, किसने कलम वेबसाइट को लॉन्च किया? तो लोकसभा अध्यक्ष ओम बिरला जी ने कलम वेबसाइट को लॉन्च किया है। ओम बिरला जी ने स्थानीय साहित्य को समर्थन और प्रोत्साहित करने के लिए प्रभा खेतान प्रभा खेतान फाउंडेशन की एक साहित्यिक पहल कलम वेबसाइट को लॉन्च किया है। मई 2022 में पंडित सुखराम का निधन हुआ, वे कौन थे? तो पंडित सुखराम ये एक पूर्व केंद्रीय मंत्री थे। हिमाचल प्रदेश कांग्रेस नेता और पूर्व केंद्रीय मंत्री पंडित सुखराम का चौरानवे वर्ष की आयु में निधन हो गया। उन्नीस सौ तिरानवे से छियानवे तक केंद्रीय राज्य मंत्री, संचार, स्वतंत्र प्रभार और मंडी निर्वाचन क्षेत्र जो कि हिमाचल प्रदेश में है से लोकसभा सदस्य थे ये। आगे बढ़ते हैं। किसने प्रतिभूति बाजार में पर्यावरण, सामाजिक और शासन से संबंधित मामलों पर सलाह देने के लिए एक समिति का गठन किया है? सही आंसर है security and exchange board of India, यानी कि हम सेबी की बात कर रहे हैं। ठीक है, समिति की अध्यक्षता HDFC mutual fund के मुख्य कार्यकारी अधिकारी यानी कि सीईओ नवनीत मुनोट करेंगे। ठीक है, सेबी से क्वेश्चन बन जाता है, पहले इसका full form security and exchange board of India. स्थापना 12 अप्रैल उन्नीस सौ बानवे को हुई और इसका मुख्यालय पूछा जाता है जो कि मुंबई में है। मई 2022 में रजत कुमार कार का निधन हुआ, वे कौन थे? तो ये एक प्रख्यात उड़िया साहित्यकार थे। ठीक है, कार को साहित्य और शिक्षा के लिए वर्ष 2021 में पद्मश्री प्राप्त हुआ। वह टीवी और रेडियो पर वार्षिक रथ यात्रा जगन्नाथ संस्कृति के दौरान अपनी टिप्पणी के लिए जाने जाते थे। चेन एल चेन एल सॉरी चेन एलाइसिस 2021 में क्रिप्टो लाभ के मामले में भारत किस स्थान पर है? तो भारत इस रिपोर्ट में 21वें स्थान पर है। किसने वायुसेना के मुख्यालय नई दिल्ली में भारतीय वायुसेना के महानिदेशक निरीक्षण और सुरक्षा के रूप में पदभार ग्रहण किया है? सही आंसर है एयर मार्शल संजीव कपूर ने। कौशल विकास मंत्रालय ने अपना प्रशिक्षण कार्यक्रम शुरू करने के लिए किसके साथ समझौता किया है? राइट आंसर है इसरो। किसके साथ? इसरो के साथ।
किस राज्य सरकार ने vehicle movement tracking system mobile app को लॉन्च किया है? तो देखिए vehicle movement movement tracking system mobile app को लॉन्च किया है हरियाणा ने। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने रेत और अन्य खनन सामग्री ले जाने के लिए वाहनों को ट्रैक करने के लिए इसे लॉन्च किया है, यानी कि इस ऐप को। चौबीसवें मूक बधिर ओलंपिक में धनुष श्रीकांत ने कौन सा पदक जीता है? राइट आंसर है स्वर्ण पदक। निशानेबाज धनुष श्रीकांत ने ब्राजील के काक्सियास को डू सुल में चौबीसवें मूक बधिर ओलंपिक में पुरुषों की 10 मीटर एयर राइफल प्रतियोगिता में स्वर्ण और सौर सैनी ने कांस्य पदक जीता है। ये नाम भी याद रखिएगा सौर सैनी का, इन्होंने कांस्य पदक जीता इसके अंदर। किसने विशाखापट्टनम में मोबाइल कंटेनर अस्पताल का उद्घाटन किया है? सही आंसर है रेलटेल और डब्ल्यू एच ओ ने। आंध्र प्रदेश मेड टेक जोन दुनिया का पहला एकीकृत चिकित्सीय उपकरण निर्माण केंद्र है। A M T J Z के परिसर में निर्मित हेल्थ क्लाउड का उद्घाटन डब्ल्यू एच ओ जिनेवा के डब्ल्यू एच ओ इनोवेशन हब के प्रमुख लुइस एजर्स नेप ने किया था। किस राज्य की सरकार ने नेथन्ना बीमा योजना के तहत बीमा कवरेज का विस्तार किया है? सही आंसर है तेलंगाना। तेलंगाना सरकार ने नेथन्ना बीमा यानी कि बुनकर बीमा है, ये योजना है एक तरह से। योजना के तहत हथकरघा और बिजली करघा बुनकरों के लिए बीमा कवरेज का विस्तार की घोषणा की है। राज्य सरकार ने योजना के तहत बुनकरों के लिए पाँच लाख रुपए का बीमा कवरेज बढ़ाने का आदेश दिया है। इंटर ग्लोबल एविएशन ने किसे निदेशक मंडल का अध्यक्ष नियुक्त किया है? तो इनका नाम है वेंकट, वेंकट रमणी सुमंत्रन, ठीक है। इंटर ग्लोबल एविएशन ने घोषणा की कि वेंकट रमणी सुमंत्रन को इंडिगो बोर्ड का अध्यक्ष नामित किया गया है। किसे Federal Reserve Bank of New York के निदेशक मंडल के रूप में चुना गया? तो देखिए आईबीएम के अध्यक्ष एवं मुख्य कार्यपालक अधिकारी, इनका नाम है अरविंद कृष्णा को। Federal Reserve Bank of New York की स्थापना हुई 1913 में और इसका मुख्यालय न्यूयॉर्क यूएसए में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, India pharma and India medical devices award 2022 में Indian pharma leader of the year पुरस्कार किसने जीता है? तो ये पुरस्कार मिला सिप्ला लिमिटेड को, ठीक है। इंडिया फार्मा अवार्ड 2022 और इंडिया मेडिकल डिवाइस अवार्ड 2022 में रसायन और उर्वरक मंत्रालय के राज्य मंत्री भगवंत खुबा द्वारा ये पुरस्कार बांटे गए हैं। कौन, अगला क्वेश्चन है, कौन इंडिफी टेक्नोलॉजी के सलाहकार बने हैं? सही आंसर है एसबीआई के पूर्व chairman Rajnish Kumar. Online lending platform Indifi technology ने एसबीआई के पूर्व चेयरमैन रजनीश कुमार को अपना सलाहकार नियुक्त किया है।
इसरो ने कब तक शुक्र शुक्र मिशन की योजना बनाई है? तो देखिए, इसरो ने शुक्र मिशन की योजना बनाई है दिसंबर 2024 तक। 1950 के दशक से अंतिम जीवित एफ वन रेस विजेता का निधन हुआ, उनका नाम क्या है? तो देखिए इंपॉर्टेंट नाम है ये, इनका नाम है टोनी ब्रूक्स। क्या नाम है इनका? Tony Brooks. Cricketer Wriddhiman Saha मामले में बीसीसीआई ने किस पत्रकार पर दो साल का प्रतिबंध लगाया है? सही आंसर है बोरिया मजूमदार। उन्हें आंतरिक जांच में विकेटकीपर रिद्धिमान साहा को धमकी देने और डराने के प्रयास का दोषी पाया गया था। अगला क्वेश्चन है, कौन सी राज्य सरकार मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना के तहत फ्री मुफ्त सीवर कनेक्शन प्रदान करेगी? तो ये घोषणा की है दिल्ली ने। किसने? दिल्ली ने। पूर्वी दिल्ली में स्थित पच्चीस हजार घरों में मुख्यमंत्री मुफ्त सीवर कनेक्शन योजना के तहत फ्री सीवर कनेक्शन प्रदान किए जाएंगे। हांगकांग के अगले हांगकांग के अगले मुख्य कार्यकारी के रूप में किसे निर्वाचित किया गया है? सही आंसर है जॉन ली का चिउ को। किस निजी क्षेत्र के ऋणदाता बैंक ने 30 मिनट में एक्सप्रेस कार लोन को पेश किया है? तो इसकी पेशकश की है एचडीएफसी बैंक ने। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने घोषणा की कि पहले से पांचवी पहली से पांचवी तक के सभी सरकारी प्राथमिक विद्यालयों के छात्रों को सभी कार्य दिवस में पौष्टिक नाश्ता उपलब्ध कराया जाएगा? तो ये घोषणा की है दोस्तों तमिलनाडु के मुख्यमंत्री ने, जिनका नाम है एम के स्टालिन। क्या नाम है इनका? एम के स्टालिन। देश के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन कहाँ किया गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, तो याद रखिएगा देश के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन बिहार के पूर्णिया में किया गया। इससे संबंधित सभी इंपॉर्टेंट तथ्य देख लेते हैं। बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने बिहार के पूर्णिया जिले में भारत के पहले इथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन किया। इस प्लांट की स्थापना Eastern India biofuels private limited ने 105 करोड़ रुपए की लागत से की है। पूर्णिया शहर से करीब 12 किलोमीटर दूर गणेशपुर परोरा में स्थित यह प्लांट 15 एकड़ जमीन में फैला हुआ है। कौन अकाउंट एग्रीगेटर फ्रेमवर्क पर लाइव होने वाला पहला सार्वजनिक बैंक बन गया है? तो ये बना है Union Bank. Union Bank of India account aggregator ecosystem पर लाइव होने वाला पहला सार्वजनिक क्षेत्र का बैंक बन गया है। यह फ्रेमवर्क अथवा ढांचा विनियमित संस्थाओं के बीच वास्तविक समय के आधार पर वित्तीय जानकारी साझा करने की सुविधा प्रदान करता है।
A B P M J A Y के तहत 100 परसेंट घरों को कवर करने वाला पहला जिला कौन बना है? सही आंसर है केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर का सावा जिला। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में जम्मू संभाग का सावा जिला आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के तहत 100 परसेंट घरों को कवर करने वाला भारत का पहला जिला बन गया है। जिले के सभी बीडीओ कार्यालयों में 11 अप्रैल से 21 अप्रैल तक राज्य स्वास्थ्य एजेंसी द्वारा आयोजित एक विशेष पंजीकरण अभियान के समापन के बाद जिले ने यह उपलब्धि हासिल की है। यूपी का कौन सा शहर वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम लगाने वाला पहला शहर बन गया है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो ये बना है आपका आगरा। उत्तर प्रदेश का आगरा वैक्यूम आधारित सीवर सिस्टम वाला देश का पहला शहर बन गया है। इन वैक्यूम का उपयोग सार्वजनिक स्थानों पर किया जाएगा। आगरा स्मार्ट सिटी के अधिकारियों ने मीडिया को बताया कि नगर निगम ने ताजमहल के पास 240 घरों को वैक्यूम आधारित सीवर से जोड़ा है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक 2022 में भारत किस स्थान पर रहा है? तो वर्ल्ड प्रेस फ्रीडम इंडेक्स 2022 में भारत 150वें स्थान पर रहा है। इस रिपोर्ट को रिपोर्टर्स विदाउट बॉर्डर्स ने बीसवां विश्व प्रेस स्वतंत्रता सूचकांक को जारी किया है। और याद रखिएगा, पहले स्थान पर है नॉर्वे, दूसरे पर डेनमार्क, तीसरे पर स्वीडन, चौथे पर एस्टोनिया है और पांचवें पर फिनलैंड है। और और ये सूची 180 देशों के बीच जारी की गई, जबकि उत्तर कोरिया सबसे नीचे है। किसने 2022 विश्व स्नूकर चैंपियनशिप को जीता है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा। 2022 का विश्व स्नूकर चैंपियनशिप रोनी ओ सुलिवन ने जीता है। विश्व अस्थमा दिवस, विश्व अस्थमा दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व अस्थमा दिवस 2022 का थीम है अस्थमा देखभाल में अंतराल को खत्म करना, closing gaps in asthma care. प्रत्येक वर्ष मई के पहले मंगलवार को दुनिया भर में अस्थमा के बारे में जागरूकता फैलाने के लिए इसे मनाया जाता है और इस वर्ष इसे तीन मई को बनाया गया। भारत का पहला अमृत सरोवर कहाँ बनकर तैयार हो गया है? तो भारत का पहला अमृत सरोवर यूपी के रामपुर में बना है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ की सरकार के प्रयासों से रामपुर की ग्राम पंचायत पटवई में भारत का पहला अमृत सरोवर बनकर तैयार है। आज़ादी का अमृत महोत्सव के हिस्से के रूप में अमृत सरोवर पहल को शुरू किया गया, जिसके अंतर्गत पिचहत्तर जल निकायों को विकसित और पुनर्जीवित जीवित किया जाएगा।
राजस्थान का मियाँवाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर क्या कर दिया गया है? तो राजस्थान के मियाँवाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर हॉल्ट कर दिया गया है, ठीक है। राजस्थान के बाड़मेर जिले के बालोतरा इलाके में मियाँ का बाड़ा रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर महेश नगर हॉल्ट कर दिया गया है। कौन भारत का पहला घरेलू हाइड्रोजन ईंधन वाला इलेक्ट्रिक पोत बन जाए, बनेगा, बनाएगा, सॉरी, तो ये बनाएगा Cochin shipyard. Cochin shipyard limited ने हाइड्रोजन ईंधन पर आधारित पहला स्वदेशी इलेक्ट्रिक पोत विकास और निर्माण करेगा, जिसके हरित शिपिंग की दिशा में देश के प्रयासों को गति मिलेगी। हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला कौन बना है? तो हर गांव में पुस्तकालय वाला देश का पहला जिला बन गया है जामताड़ा। झारखंड का जामताड़ा देश का एकमात्र जिला बन गया है जहां सभी ग्राम पंचायतों में सामुदायिक पुस्तकालय है। लगभग आठ लाख की आबादी वाले इस जिले में छह ब्लॉक के तहत एक सौ अठारह ग्राम पंचायतें हैं और प्रत्येक पंचायत में एक सुसज्जित पुस्तकालय है जो सुबह नौ बजे से पाँच बजे तक छात्रों के लिए खुला रहता है। विश्व हाथ स्वच्छता दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व हाथ स्वच्छता दिवस 2022 का थीम है स्वास्थ्य देखभाल, गुणवत्ता और सुरक्षा, जलवायु या संस्कृति। हर साल पाँच मई को समूचे देश में विश्व हाथ स्वच्छता दिवस यानी कि वर्ल्ड हैंड हाइजीन डे को मनाया जाता है। कौन भारत की पहली आदिवासी स्वास्थ्य वैधशाला बनाएगा? सही आंसर है उड़ीसा। एसटी और एससी विकास विभाग ने क्षेत्रीय चिकित्सा अनुसंधान केंद्र भुवनेश्वर के साथ एक आदिवासी स्वास्थ्य वैधशाला की स्थापना के लिए बुधवार को समझौते पर एक हस्ताक्षर किए हैं। किसे केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के चेयरपर्सन का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है? राइट आंसर है संगीता सिंह। उन्नीस सौ छियासी बैच की भारतीय राजस्व सेवा की अधिकारी संगीता सेन को केंद्रीय प्रत्यक्ष कर बोर्ड के चेयरपर्सन का अतिरिक्त प्रभार सौंपा गया है। स्वदेशी नेविगेशन प्रणाली गगन का उपयोग करने वाली पहली एयरलाइन कौन बनी है? राइट आंसर है इंडिगो। स्वदेशी नेविगेशन सिस्टम गगन का उपयोग करने वाली अपने विमानों को उतारने वाली एशिया की पहली एयरलाइन बन गई है इंडिगो। भारत संयुक्त राज्य अमेरिका और जापान के बाद अपनी एस बी ए एस प्रणाली बनाने वाला दुनिया का तीसरा देश बन गया है। किसे भारत के नए विदेश सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है? तो विनय मोहन क्वात्रा ने भारत के नए विदेश सचिव के रूप में पदभार ग्रहण किया है। उन्नीस सौ अट्ठासी बैच के भारतीय विदेश सेवा के अधिकारी रहे, रह चुके हैं विनय मोहन और वे सेवानिवृत्त हुए हर्षवर्धन श्रृंगला की जगह लेंगे। पुस्तक not just a night watchman my innings in the BCCI को किसने लिखा है? तो इस बुक के राइटर हैं विनोद राय। कौन है विनोद राय? तो पूर्व भारत के नियंत्रक एवं महालेखा परीक्षक हैं ग्यारहवें, ठीक है, विनोद राय।
Migration take tracking system app विकसित करने वाला पहला राज्य कौन बना? तो माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला पहला राज्य बन गया है महाराष्ट्र। महाराष्ट्र भारत का पहला राज्य बन गया है जिसने व्यक्तिगत विशिष्ट पहचान संख्या के माध्यम से प्रवासी श्रमिकों की आवाजाही को ट्रैक करने के लिए वेबसाइट आधारित माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम एप्लीकेशन को विकसित किया है। किसे पेरू सरकार द्वारा सर्वोच्च राजनयिक पुरस्कार से सम्मानित किया गया? सही आंसर है अद्रेस अद्रेसिर बी के दुवाशा। मुंबई में पेरू के पूर्व मानद कौशल अर्देसिर बी के दुवाशा को पेरू के विदेश मंत्रालय द्वारा पेरू जोस ग्रेगोरियो पाज सोल्डन की राजनयिक सेवा में ऑर्डर ऑफ मेरिट से मेरिट प्रदान किया गया है। किसे थल सेना का नया सह सेना प्रमुख नियुक्त किया गया? तो लेफ्टिनेंट जनरल बग्गावली सोमशेखर राजू को थल सेना का नया सह सेना सह सेना प्रमुख नियुक्त किया गया है। वे एक मई 2022 को पदभार ग्रहण करेंगे। वह सैनिक स्कूल बीजापुर और राष्ट्रीय रक्षा अकादमी के पूर्व छात्र थे और 15 दिसंबर उन्नीस सौ चौरासी को जाट रेजिमेंट में कमीशन हुए थे। पीवी सिंधु ने, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पीवी सिंधु ने एशियाई बैडमिंटन चैंपियनशिप में कौन सा पदक जीता है? राइट आंसर है कांस्य पदक। 5 जुलाई को अमेजॉन के नए सीईओ कौन बनेंगे? सही आंसर है एंडी जेसी। अमेजन अमेजॉन कंपनी ने शेयरधारक बैठक में घोषणा की कि एंडी जेसी आधिकारिक तौर पर 5 जुलाई को अमेजॉन के सीईओ बन जाएंगे। अमेजॉन डॉट इंक की स्थापना कब हुई? तो इसकी स्थापना हुई 5 जुलाई उन्नीस सौ चौरानवे को और इसका मुख्यालय सिएटल वॉशिंगटन संयुक्त राज्य अमेरिका में है। कौन जियो सावन के सीईओ बने हैं? आंसर है सहस मल्होत्रा। जियो सावन ने अमेजॉन म्यूजिक के पूर्व निदेशक और मनोरंजन उद्योग के विशेषज्ञ सहस मल्होत्रा को अपना नया सीईओ नामित किया है। विश्व प्रेस दिवस 2022 का थीम क्या है? तो विश्व प्रेस दिवस 2022 का थीम है डिजिटल घेराबंदी के तहत पत्रकारिता। प्रत्येक 3 मई को विश्व स्तर पर विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस के रूप में मनाया जाता है। किस राज्य के मुख्यमंत्री ने मितान योजना की शुरुआत की है? तो छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री ने मितान मुख्यमंत्री मितान योजना की शुरुआत की है। देखिए, मितान का मतलब होता है मित्र या फिर दोस्त, ठीक है। इस योजना के तहत छत्तीसगढ़ के निवासी अपने घर पर लगभग 100 सार्वजनिक सेवाओं का लाभ उठा सकते हैं। कौन सी राज्य सरकार ने नीरज चोपड़ा के गृह नगर में स्टेडियम बनाने की घोषणा की है? राइट आंसर है हरियाणा सरकार ने। हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर ने घोषणा की कि ओलंपिक स्वर्ण पदक विजेता नीरज चोपड़ा के पैतृक गांव पानीपत में एक स्टेडियम बनाया जाएगा। पिछले साल नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक ट्रैक एंड फील्ड में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय बने थे।
किसने मणिपुर सुपर फिफ्टी के लिए एमओयू पर हस्ताक्षर किए हैं? आंसर है भारतीय सेना के रेड शील्ड डिवीजन ने। यह समझौता मणिपुर के बिष्णुपुर जिले में हुआ। मणिपुर सुपर फिफ्टी परियोजना, सॉरी दोस्तों, मणिपुर सुपर फिफ्टी परियोजना का जुलाई 2022 के पहले सप्ताह तक 50 छात्रों के के पहले बैच के लिए पूरी तरह कार्यात्मक होने की उम्मीद है। किसने महाराष्ट्र जीन बैंक परियोजना की मंजूरी दी है? किसने महाराष्ट्र जीन बैंक परियोजना को मंजूरी दी है? आंसर है महाराष्ट्र कैबिनेट। यह भारत में इस तरह की पहली परियोजना है। इसका उद्देश्य राज्य के भीतर जेनेटिक संसाधनों का संरक्षण प्रदान करना, जिसके अंतर्गत समुद्री जीवों की विविधता, स्थानीय फसलों के बीज के प्रकार और पशु विविधता शामिल है। किस देश के लैंडस्केप गार्डन सीटीओ वर्ल्ड मार्क्स को यूनेस्को की विश्व धरोहर में दर्जा मिला है? सही आंसर है ब्राजील। ये ब्राजील के शहर रियो द जेनेरो में है। उद्यान में 3500 से अधिक पौधों की प्रजाति है, जो मूलतः रियो की प्रजातियां हैं। इसे वनस्पति और परिदृश्य प्रयोग के लिए एक प्रयोगशाला माना जाता है। किस हिम तेंदुआ संरक्षणवादी ने प्रतिष्ठित वीटल गोल्ड अवार्ड जीता है? आंसर है चारू दत्त मिश्रा ने। यह अवार्ड उन्हें एशिया के उच्च पर्वतीय पारिस्थितिक तंत्र में बड़ी बिल्ली प्रजातियों यानी कि तेंदुओं के संरक्षण और पुनर्प्राप्ति में स्वदेशी समुदाय को शामिल करने में उनके योगदान के लिए प्राप्त हुआ है। किसने यूके का Commonwealth point of light award जीता है? आंसर है किशोर कुमार दास। बांग्लादेश के शैक्षिक चैरिटी बिदानंदो के संस्थापक किशोर कुमार दास को यूनाइटेड किंगडम के Commonwealth points of light award के लिए चुना गया है। किस राज्य की ई प्रस्तावना प्रणाली ने प्रतिष्ठित संयुक्त राष्ट्र पुरस्कार को जीता? राइट आंसर है मेघालय। मेघालय के योजना विभाग के महत्वपूर्ण प्रयास ई प्रस्ताव प्रणाली को सूचना समाज फोरम पर विश्व शिखर सम्मेलन पुरस्कार 2022 से सम्मानित किया गया है। कौन सी भारतीय अभिनेत्री पिचहत्तरवें कान फिल्म फेस्टिवल की जूरी सदस्य बनी है? सही आंसर है अभिनेत्री दीपिका पादुकोण। किसे फ्रांस के राष्ट्रपति के रूप में पुनः चुना गया है? तो इमैनुअल मैक्रो को फ्रांस के राष्ट्रपति के रूप में दोबारा से चुना गया है। किसे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया? तो तरुण कपूर को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया है। कपूर हिमाचल प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ सतासी बैच के आईएएस अधिकारी हैं। किसने पैंतीसवां स्पेनिश लीग खिताब जीता है? तो रियल मैड्रिड ने पैंतीसवां स्पेनिश लीग खिताब जीता है। रियल मैड्रिड ने अपने रिजर्व दस्ते के साथ एस्पेनयोल को चार जीरो से हराकर रिकॉर्ड पैंतीसवीं बार इस खिताब को जीता है।
अगला क्वेश्चन है, किसने अपना सातवां संतोष ट्रॉफी खिताब जीता? राइट आंसर है केरल। केरल के मलप्पुरम के मंजेरी स्टेडियम में संपन्न हुई पचहत्तरवीं संतोष ट्रॉफी 2022 जीतने के लिए केरल ने पेनल्टी शूटआउट में पश्चिम बंगाल को हराकर ये खिताब जीता है। किसने बेस्ट इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्ट पुरस्कार जीता है? राइट आंसर है अटल सुरंग। सीमा सड़क संगठन के इंजीनियरिंग मार्वल अटल टनल को नई दिल्ली में Indian Building Congress best infrastructure project का पुरस्कार मिला है। यह हिमाचल प्रदेश के रोहतांग में निर्मित है। पुस्तक अमित शाह अनी बजापची बच्चल को किसने लिखा है? तो इस बुक को लिखा है डॉक्टर अर्नी अनिवार्न गांगुली और शिवानंद द्विवेदी ने। किसे future Generali Generali India insurance के एमडी और सीईओ के रूप में नियुक्त किया गया? सही आंसर है Bruce D Brois. Future Generali India life insurance की स्थापना हुई सन 2000 में और इसका मुख्यालय मुंबई में है। एलएनटी ने हरित हाइड्रोजन प्रौद्योगिकी विकास करने के लिए किस आईआईटी के साथ समझौता किया है? राइट आंसर है आईआईटी बॉम्बे। पुस्तक Chinese spies spies from chairman Mao to Xi Jinping को किसने लिखा है? तो इस पुस्तक को लिखा है फ्रांसीसी पत्रकार रोजर फालीगोट ने। भारत ने कितने भारत ने कितने से अधिक राष्ट्रीय ध्वजों को एक समय पर लहराने का गिनीज रिकॉर्ड बनाया है? सही आंसर सही आंसर है अठहत्तर हजार, सेवेंटी एट थाउजेंड। किस योजना के तहत महाराष्ट्र सरकार ने जेल में बंद कैदियों को पचास हजार रुपये तक का पर्सनल लोन देने का फैसला किया है? सही आंसर है जीवला योजना। कारागार विभाग और महाराष्ट्र राज्य सहकारी बैंक द्वारा लागू की गई इस योजना को पुणे के यरवदा सेंट्रल जेल में शुरू किया गया है। डिजिटल ट्रांसफॉर्मेशन को बढ़ावा देने के लिए एसबीआई कार्ड किसके साथ समझौता किया है? सही आंसर है टीसीएस के साथ। किसके साथ? टीसीएस के साथ। किस राज्य के पूर्व मुख्यमंत्री रहे जे डी रिम्बाई का निधन हुआ है? तो देखिए मेघालय के ये पूर्व मुख्यमंत्री थे जिनका नाम है जे डी रिम्बाई और इनका निधन हो गया। किसे दूसरी बार राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया? सही आंसर है विजय सांपला। विजय सांपला को दूसरी बार अनु, राष्ट्रीय अनुसूचित जाति आयोग का अध्यक्ष नियुक्त किया गया है। अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस 2022 का थीम क्या है? तो सही आंसर है a call for global peace and unity. प्रत्येक वर्ष 30 अप्रैल को दुनिया भर में अंतर्राष्ट्रीय जैज दिवस मनाया जाता है। यह दिन जैज को बढ़ावा देने और इसके महत्व के बारे में जागरूकता बढ़ाने के लिए मनाया जाता है। जैज क्या है? तो जैज संगीत का रूप अफ्रीकी अमेरिकियों द्वारा विकसित किया गया था।
किसे शिवालिक स्मॉल फाइनेंस बैंक के एमडी एंड सीईओ के रूप में नामित किया गया है? तो उनका नाम है अंशुल स्वामी। क्या नाम है? अंशुल स्वामी। रेल मंत्रालय ने रेलवे दूरसंचार को अपग्रेड करने के लिए किसके साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? राइट आंसर है सी डॉट। किसके साथ? सी डॉट के साथ रेल मंत्रालय ने रेलवे दूरसंचार को अपग्रेड अपग्रेड करने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। आज का वीडियो यहीं एंड होता है। उम्मीद करता हूं आपको सभी क्वेश्चन अच्छे लगे होंगे, समझ आए होंगे। जल्द मिलते हैं न्यू वीडियो के साथ।